एक तरफ कोरोना की मार दूसरी तरफ बेमोसम बरसात से अब नई मुसीबते सामने आने लगी है हम आपको बता दे कि खबर शाडो जिले की तहसिल जैसी ही नगर्ष की है जहां पर बीते कुछ दिनों से जिले में मौसम ने करवट बदली है और लगातार एक सब्ता से जिले के चारो इलाकों में बारिश हो रही है वही इन दिनों जिले के तमाम उपारजन केंद्रों में गेहू खरीदी का कारी भी चालू है लेकित बेमोसम बरसात और खरीदी केंद्रों पल्ला परवाही के चलते किसानों के फसल बरबाद हो रही है जिले के इन खरीदी केंद्रों पर जिले के मुख्या लगातार भिवन भीग कर रहे हैं और उपारजन केंद्रों में किसानों को किसी भी तरह की असुविधा ना हो शोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो और खरीदी की गई फसल को सुरुक्षित रखने के तमाम दिशाने देश बावजुद इसके लापरवाहिस साब देखने को मिल रही है जहां बे मोसम हुई बारिश ते ना सिर्फ खरीदी गई फसल भीग रही है बलकि किसानों को भी उपारजन केंद्रों में कई सुविधाएं नहीं मिल पा रही है जिससे लाहों की फसल बरबाद होने के साथ ही स संक्रमेंट के बढ़ने की संभावना ही बढ़ती नजर आ रही है थे पनी बिछा के सरीदी यह वर बारिश का बराज है उसका करण से बढ़ने की वरस्ता की जया है तो इस पर क्या किया वह वहां है निरंद कुमार गुपता वाइस ओफ रैट्स के लिशाडोल से अनिल लहंगीर की रिपोर्ट